घोटालेबाज साहील सैय्यद पर पुलिस का शिकंजा मजबूत होते जा रहा है। कुछ दिन पहले ही फरार साहिल को गुने शाखा की ओर गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद से ही साहिल पर शहर के विविध पुलिस थाना अंतर्गत प्रॉपर्टी घोटाले से लेकर कई मामले उजागर हुए हैं। साहिल मामले में इसके अन्य साथियों को भी गिरफ्तार किया गया है। साहिल मामले में पुलिस विभाग की ओर से मानकापुर स्थित उसके बंगले को गिराया गया। ये कार्रवाई पुलिस विभाग और मनपा के संयुक्त रूप से हुई है। कार्रवाई के समय साहिल का पूरा परिवार घर पर ही मौजूद था। पुलिस की ओर से उन्हें बाहर निकालकर ये कार्रवाई की गई है।
हे जे बाबा फरीद नगर आहे, ज्याला मला वाटतं काही भाग बगदादी या नगरचा पण येतो, इथे सतरंजीपुरा बडी मस्जिद जी आहे त्यांची 16 एकर जागा आहे आणि या जागेवरती त्यांनी अवैधरित्या म्हणजे प्लॅनिंग अथॉरिटीची मंजुरी न घेता लेआउट पाडून काही लोकांना भूखंड विकल्याची पण तक्रार आहे. आता हे लेआउट पण मंजूर नाही आणि यावर झालेले बांधकामं पण मंजूर नाहीत आणि सतरंजीपुरा बडी मस्जिदतर्फे यांची तक्रार आम्हाला प्राप्त झाली होती आणि त्यानुसार मंगळवारी झोनमध्ये हा भाग येतो. मंगळवारी झोनच्या सहाय्यक आयुक्तांकडे याबाबत अहवालासाठी फाईल पाठवण्यात आली होती. आमच्या टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटला सुद्धा फाईल पाठवण्यात आली होती आणि टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आणि झोननी हे बांधकाम जे आता तोडलं जात आहे हे संपूर्णपणे अनधिकृत आहे याची पहिल्यांदा खात्री करून घेतली आणि त्याच्यानंतर MRTP act section 53 अंतर्गत 24 तासाची नोटीस परवा देण्यात आली. काल 24 तास पूर्ण झाले आणि आम्ही अतिशय जलद गतीने पोलिसांच्या साहाय्याने आज प्रत्यक्ष हा बंगला डिमॉलिश करण्याची कारवाई करतो आहे. नाही, आता ज्या ज्या आम्हाला अनधिकृत मिळतात आहे त्यावर आम्ही तपासणी करून निश्चित कारवाई करू. इथे जे 16 एकरमध्ये लेआउट पाडण्यात आलेलं आहे तिथलेही काही अजून घरं असे आहेत की ज्याला कुठलीही मंजुरी नाही, तर असे सुद्धा तपासणी करून पुढे कारवाई होईल, कारण न्याय हा सगळ्यांना सारखा असला पाहिजे.
साहील सैय्यद की जो एक क्राइम था nagpur क्राइम ब्रांच के लिए के पास आया था, उसके ऊपर फिर आगे चलकर ऐसे बहुत उसके मामले सामने आ गए। 6 ऑफेंसेस रजिस्टर कर दिए थे। nagpur क्राइम ब्रांच को तपास में ये माहिती मिली कि पूरा घर उसका अवैध है। उसकी जानकारी हमने गोपनीय लेटर द्वारा NMC को भेजी थी, तो उसके ऊपर एक्शन हो रही है। एकदम सराहनीय कार्रवाई है, ऐसी कार्रवाई होती रहेगी तो nagpur शहर के ऐसे जो भी कोई है लोग जो ज़बरदस्ती गुंडागर्दी करके ऐसे कर रहे, एक अच्छा मैसेज जाएगा। और मैं आपके द्वारा आह्वान भी कर रहा हूँ कि आपके पास ऐसे लोग हैं, पता है, तो बिना दिक्कत आपको हमें संपर्क करना चाहिए। हर एक के ऊपर हम कार्रवाई करने के लिए सक्षम है। ऐसे आपने देखा होगा कि nagpur शहर पुलिस ने पिछले 1-1.5 साल में इतना सारा काम किया है, बहुत लोगों को जेल भेजा है, मौके लगाए हैं।
इन सबको हम ढूंढने में लगे हैं। अगर कोई है तो बिन दिक्कत आ सकते हैं, ज़रूर हम उनके ऊपर कड़क से कड़क कार्रवाई करेंगे और nagpur को सेफ सिटी बनाने का जो प्रयास है हमारा जारी रहेगा। अभी जैसे nagpur को क्राइम सिटी बोला जाता था, कि आप सबने देखा है कि अभी एक क्राइम रिड्यूसिंग सिटी और ड्रीम वाली सिटी बन रही है। जय हिंद। ऐसे तपास में अगर कुछ आता है तो उसके ऊपर जरूर हम कार्रवाई करते रहेंगे कायदे अनुसार। Thank you.